जंडा उचा रहे हमारा गाय मिलकर भारत सारा सारे जहां से अच्छा चंद्रियान हमारा आज ये गीत हर एक भारतिये के मन में गूंज रहा है क्योंकि इसरों ने एक नया इतिहास रच्छते हुए चांद पर फत्य हासिल कर ली है दोस्तो इस वक्त इसरों की तरफ से एक ऐसी खबर निकल कर आ रही है जिसे सुनकर आपका सीना गर्व से चोड़ा हो जाएगा सचमच जिस पल का हम बेसबरी से इंतजार कर रहे थे वो पल आ चुका है इसरों के वग्यानिक की पिछले दस सालों की महनत रंग ला चुकी है और भारत के चंद्रियान तीन ने चांद की सता पर सफलता परवक्त सौफ्ट लेंडिंग कर रही है आज भारत अपने यान को पहली बार प्रत्वी के अलावा किसी दूसरे पिंड पर सुरक्षत उतारने में काम्याब रहा है इस एतिहासिक पल को करोडो भारतियों ने लाइव देखा है और इस सफलता पर प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने इस तो के अबवेग्यानिकों को मुबारक बात देने के साथ साथ अगले स्पेस मिशन के लिए बड़ा फंड देने की बात तक कह दी है लेकिन बहुत कम लोग ये जानते होंगे कि लेंडिंग के दौरान कुछ पलो के लिए इस रोके ग्राउंड सेंटर का बिकरम लेंडर से संपर्क कमजोर हो गया था और वो बड़ी गलती कर बैठा था जिससे ये मिशन फेल हो सकता था तो आखर कैसे होई विकरम लेंडर की लेंडिंग और क्या थी वो गलती जानने के लिए बने रही है इस वीडियो के आंत तक दोस्तो कर राच चंदरियान तीन का विकरम लेंडर अपनी आखरी कक्षा में घूम रहा था और लेंडिंग काउंट डाउन शूरू हो चुगा था हवाओं को चीरते हुए चांद की सता पर अपना कदम रख चुका है और अपनी तेज दहार से भारत के खलाब बुरा भला कहने वाले लोगों की बोलती बंद कर चुका है इसे के साथ चारों तरफ हड़कम बच गया है और दुनिया भर के देशों को यह यकीन नहीं हो रहा कि भारत जो अभी 77 साल पहले तक तो अंग्रेजों की घुलामी में था उसने आज धरती छोड़ो चांद को भी अपनी मुच्छी में कर लिया है दोस्तों आपको यह जानकर गर्व होगा कि लेंडिंग के साथ रूस अमरिका और चीन के बाद भारत चांद पर उतरने वाला चौथा देश और खौफनाक दक्षनी दुरू पर उतरने वाला पहला देश बन चुका है साथियों इसरों ने जानकारी दी थी कि 42 दिनों के लंबे सफर के बाद 23 अगस्त के दिन शाम 6 बजे चंद्रियान 3 का विक्रम लेंडर चांद की सता पर लेंड करेगा इसलिया सुबह से ही देश भर में चिंता और खुशी का माहौल चाया हुआ था सभी देश वासी यही प्रार्थना कर रहे थे किस बार के मून मिशन में इसरों को सफलता मिल जाए और दोपहर को प्रधान मंतरी नरेंडर मोदी भी इसरों के हैट कौार्टर पहुंक चुके थे ऐसे में चारों तरफ चंद्रियान चाया हुआ था और आज उसे कमाल करके दिखाना ही था तो ऐस कैसा था लेंडिंग से पहले का आखरी एक घंटा चलिए देखते हैं तो मिशन की सफलता की उमीद के साथ इसरों ने शाम के 5 बच कर 20 मिनिट पर विक्रम लेंडर के सौफ्ट लेंडिंग मिशन की लाइव स्ट्रीम शुरू की और देखते ही देखते करोडो भारती इस लाइव स्ट्रीम का हिस्सा बन गए और सभी ने साथ मिलकर विक्रम को लैंडिंग करते हुए देखना शुरू किया इसके साथ ये डिजिटल इंडिया का एक ऐसा बड़ा इविंट बन चुका था जिसके विवर्स सर्फ इंडिया से नहीं बलकि पूरे वोल्ड से थे और हर तरफ उम्मीद और फिक्र का माहौल चाया हुआ था दूसी तरह भारत का विक्रम लैंडर 6,000 किलो मिटर के रफ्तार से अपनी कख्षा के सबसे लोईस्ट पॉइंट यानि की 25 किलो मिटर की उचायी तर पहुचने की दिशा में आगे बढ़ रहा था और चंद मिन्टों के बाद वो समय आहीं गया जब मिशन के सबसे एहम या और अगर स्पेस क्राफ्ट का सामना किसी मुश्किल से हो जाए तो उसे खुद उस मुश्किल का सामना करना होता है और इसी दोर में जादातर स्पेस मिशन फेल हो जाते है वही चार साल पहले हमारा चंदरियान दो भी इसी कोशिश में फेल हो गया था ऐसे में फुली एसी में बैटरी के बावजूद इसरो के विग्यानिकों के पसी ने छूट रहे थे लेकिन हिम्मत बनाये हुए करीब पाँच बचकर पैतालिस मिनट पर इसरो चीफ एस सोमनात ने आखरी बटन दबा कर विकरम लेंडर को लेंडिंग करने का संकेत दे दिया इसी के साथ लाइव टेली कास्ट देखने वाले हर भारतिय का गला सूख कया था और हर तरफ से चंद्रियान तीन को दुआएं मिल रही थी क्योंकि अगले 15 से 20 मिनट ही चंद्रियान तीन की खस्मत लिखने वाले थे खैर इस बटन को दबाने के बार चंद्रियान तीन ने धीरे धीरे अपनी काक्षा को जोड़ा और चांद की सता की तरफ बढ़ना शुरू किया इस दोरान उसने अपने सबी 9 के 9 सेंसर्स और कैमराज को आन कर दिया बाज की नजर से 360 डिग्री देखने में लगा साथी इस चरण की शुरवात में विक्रम लेंडर की रफदार 6000 किलोमेटर प्रती घंटा थी जिसे घटाने के लिए उसने अपने सबी डी बूस्टिंग इंजिन भी आन कर दिये जिनों नभी परी तो दिश्टा में प्रिशर लगा कर चंद्रियान 3 के रफदार को कम करना शुरू किया यहां तक कि सब कुछ सही चल रहा था और यह सबी काम इसरों की ग्राउंड टीम नहीं बलकि विक्रम लेंडर खुद कर रहा था जिसमें कुछ पलों के लिए इसरों का विक्रम लेंडर के साथ संपर्क कमजोर हो गया क्योंकि यह चंद्रमा की फॉर साइड में उतर रहा था जहां दूरी जादा होनी के वज़़े से कम्यूनिकेशन में दिक्कते आती रहती है इसलिए विक्रम लेंडर के चेहरे पर फिक्र का माहौल चाने लगा लेकिन इस बार इसरों के विक्रम लेंडर के एडवांस अल्गोरिण ने फिर से इसरों के साथ संपर्क सार लिया साथी साथ इसकी लेंडिंग प्रोसेस भी चल रही थी और अब ये अपनी रफदार को कई गुना कम कर चुका था साथी इसने अपने अंगल को बदलते हुए होरिजोंटल से वर्टिकल कर लिया था जिसके बाद मिशुन का अगला चरण शुरू हुआ जिसमें सता से करीब पांच से एक किलोमेटर के उचाई के बीच विक्रम लेंडर ने अपनी चार गुने धाई किलोमेटर की लेंडिंग साइट को स्कैन करना शुरू किया अपने लिए एक पॉफिक्ट लेंडिंग स्पॉट खूज निकाला जहाँ ना तो क्रेटर था ना चटान थी ना ही धूल थी और ना ही सता जादा उबर खाबर थी लेकिन इतना लंबा सफर पूरा करके यहाँ पहुचने के बाद विक्रम लेंडर में इंदन खत्म होने लगा था इसलिए बिना देरी के इसे लेंडिंग करनी थी जिसके लिए इसने और जादा नीचे बढ़ना शुरू किया और सता के बेहत करीब यानि सौ मिटर की उचाई पर पहुच गया जहाँ पर इसने अपनी वेलोसिटी यानि रफटार को दो मिटर प्रती सेकंड यानि की 7.2 किलो मिटर प्रती गंटे तक कर लिया था मगर थोड़ा एक्ष्टा फ्यूल होनी की वज़े से इसने अपनी रफटार को और जादा कम करने की कोशिश की और करीब 3 किलो मिटर प्रती गंटे की रफटार से चांद की सता पर एक साथ अपने चारो पैर रखे और शाम 6 बच कर 5 मिनट के खरीब चांद की सता पर लेंडिंग कर लिया और चंदा मामा के दक्षनी द्रू को अपनी मुठी में कर लिया लेकिन ये सेफ लेंडिंग थी या नहीं ये तो अब इसके उपकरण ही बताने वाले थे क्योंकि टूट फूट कर तो कोई भी लेंडिंग कर सकता है लेकिन सेफ लेंडिंग उसे ही कहते हैं जिसमें लेंडिंग के बाद स्पेस क्राफ्ट के उपकरण ठीक तरह से काम करें इसी वज़े से फाइनल डिसीशन्स से पहले इसरो की टीम की धणकने बढ़ चुकी थी उदर रूस और नासा भी चंद्रियान तीन को लगातार मॉनीटर कर रहे थे दरसल एक की सफलता से दूसरी स्पेस एजनसी हमेशा भूल निकालने की कूशिश कर दी है ताकि कोई उन से आगे ना निकल जाए लेकिन इस बार इसरो दुनिया की कलपनाओं से भी आगे निकल चुका था और विक्रम लेंडर के टच्ट डाउन सेंसर्स ने ग्राउन टीम को डेटा भीजते हुए कहा कि लेंडिंग पॉफेक्ट हुई है इस लेंडिंग के बाद दोस्तों इसरो ने विक्रम लेंडर के सभी फेलोड उपकरनों को आउन किया जो बिलकुल सही काम कर वे थे जो इसके बाद विक्रम लेंडर का दरवाजा खुला और प्रग्यान रूवर ने चांद की सता पर कदम रखा इसे के साथ इसरो ने दुनिया में अपनी जीत का पर्चम लहरा दिया वाकर ये इतना इतहास एक बल था कि पूरे देश के लोगों की आँखों में खुशी के आँसू थे पूरा भारत इसरो की इस काम्याबी का जश्न मना रहा था यहां हमने भी खुशी के इस वीडियो को आप तक पहुचाने के लिए जल्दी से वीडियो तैयार किया क्योंकि हम इस खुशी को अपने परिवार के साथ सेलिबरेट करना चाहते थे और अब चंद्रियान तीन मिशन की सफलता की कहानी आपको बता कर हमें कितने खुशी मैसूस हो रही है वो हम शब्दों में बयाँ नहीं कर सकते इसलिए हम सिर्फ इतना ही कहना चाहेंगे जय जवान जय कसान जय चंद्रियान तो दोस्तों अगर आप भी चंद्रियान तीन मिशन की सफलता से खुश है तो कॉमेंट बॉक्स में इसरो की जय जय खार के नारों से भर दीजे और साथ ही वीडियो को लाइक करने के साथ साथ इतना शेयर कीजे कि भारत के 140 करोड लोगों तक की खुश खबरी पहुचे और चंद्रियान तीन मिशन से जुड़े आगे क्या अपडेट्स जानते रहने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके बल आइकन जरूर प्रिस कर दीजे